अमूमन ये धारणा देखी जाती है कि कई बार कुछ अच्छा प्रशासनिक पद मिल जाए तो फिर अन्य पदों की लालसा नहीं रहती है। किसी बड़ी कोई इंडस्ट्री में हमें एक बड़ा पद मिल जाए तो किसी अन्य पद की लालसा नहीं रहती है, मगर राजनीति एक ऐसा मोह है जो इन धारणाओं को और मान्यताओं को ध्वस्त करता दिखाई देता है। अभी उदयपुर का जो दृश्य देखा जा रहा है लोकसभा चुनाव में, जिस प्रकार के दो चेहरे आमने सामने हैं, उनसे कुछ स्थितियां राजसमंद की भी जुड़ी हुई दिखाई देती है। क्योंकि राजसमंद के अगर धरातल पर देखा जाए तो एक यहाँ के पूर्व आईएएस, एक जिला कलेक्टर रहे हुए अधिकारी ऐसे भी हैं जो इन भारतीय जनता पार्टी से बाद में जुड़े, चुनाव के लिए उन्होंने कोशिशें भी की। तो साथ ही अगर इंडस्ट्री की तरफ जाए तो राजसमंद की जो सबसे बड़ी इंडस्ट्री है हिंदुस्तान जिंक वेदांता, वहाँ पर भी एक अधिकारी ऐसे हैं जिन्होंने गत विधानसभा चुनाव में अपने लिए अवसर तलाशने की कोशिश की। उनके फैन पेज के नाम से बड़े बड़े पोस्टर्स अखबारों में आए, बड़ी बड़ी कवायदें चली और भीलवाड़ा क्षेत्र में उन्होंने अपने टिकट के लिए अवसर की तलाश की। हालांकि जो कलेक्टर जिनके बारे में बता रहा हूँ, केसी वर्मा, भारतीय जनता पार्टी से जुड़े। जिन अधिकारी के बारे में बता रहा हूँ, बलवंत सिंह राठौड़, जो अभी वर्तमान में भी हिंदुस्तान जिंक से जुड़े हुए हैं, उन्होंने कांग्रेस से कोशिशें की थी। उनके बड़े बड़े पोस्टर्स हैं जिसमें कि कांग्रेस के सभी बड़े बड़े चेहरे उसमें दिखाई दे रहे हैं। साथ में उनका एक बहुत बड़ा फोटोग्राफ लगा हुआ है, मुस्कुराते से नजर आ रहे हैं, नीचे पूरी जीवन यात्रा लिखी हुई है। तो कुल मिलाकर जब ये स्थितियाँ परिस्थितियाँ बनती है तो ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं राजनीति एक ऐसा एक मोह है जिसकी तरफ लोग बरबस खींचे चले आते हैं। कई बार हम देखते हैं अलग अलग तरीके से कि लोग अपनी नौकरियां छोड़ देते हैं, लोग बड़े बड़े पदों पर जाने के बाद भी वहां से वीआरएस लेके चुनाव लड़ते हुए दिखाई देते हैं। उदयपुर की स्थितियां मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि वहां पर भारतीय जनता पार्टी ने मन्ना लाल रावत को अपना चेहरा बनाया है। वो परिवहन विभाग में एक बड़े पद पर थे, वहाँ से अपनी आगे की गाड़ी राजनीतिक राहों में मोड़ दी है। परिवहन विभाग पर रहते हुए उन्होंने तमाम परिवहन से जुड़ी हुई जो स्थितियाँ परिस्थितियाँ देखी होगी। अब उनके जीवन की गाड़ी राजनीतिक राहों पर बढ़ चली है। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से वो चुनाव लड़ने जा रहे हैं। कांग्रेस से अगर वहाँ का चेहरा देखा जाए, ताराचंद मीणा, जो कि उदयपुर जिला कलेक्टर रहे हुए हैं, कि बताया जाता है कि जिला कलेक्टर रहते हुए तब कांग्रेस का शासन था, तो अशोक गहलोत के करीब आए और अशोक गहलोत से उनकी करीबियाँ कुछ इस तरह से आगे बढ़ी कि अब वो कांग्रेस का चेहरा है। अब अपनी कलेक्टर जैसे एक अहम पद को, आईएएस जैसी एक अहम नौकरी को छोड़कर चुनाव लड़ने जा रहे हैं। तो ये परिस्थितियाँ, हालांकि जो शेखावाटी अंचल है वहाँ पर तो कई ऐसे बड़े अधिकारी हैं जो वीआरएस लेकर भी चुनाव लड़ते दिखाई दिए, कुछ ने अपने कार्यकाल पूरे करने के बाद चुनाव लड़ते हुए दिखाई दिए। तो राजसमंद भी फिर ऐसी स्थिति परिस्थितियों में कई बार देखा गया, क्योंकि जो मैं जिक्र कर रहा हूँ बलवंत सिंह राठौड़ और केसी वर्मा, कैलाश चंद वर्मा यहाँ जिला कलेक्टर रहे, एक लंबा चौड़ा कार्यकाल उन्होंने यहाँ बिताया। उसके बाद जब सेवानिवृत्ति उनकी हो गई तो वो भारतीय जनता पार्टी से जुड़ गए और कई बार फिर राजसमंद में भी कुछ कार्यक्रमों में आए, वहाँ पर भी उन्होंने भाषण दिए। बड़े ही एक अनुभवी राजनेता की तरह उनकी बातें हमको देखने को मिली। बताया उस दौर में यह भी जा रहा था कि टिकट के लिए दावेदारी भी कर रहे थे, अवसर नहीं मिला, मगर प्रशासनिक गलियारों से राजनीतिक गलियारों तक उनकी यात्रा जरूर हम सबने देखी। ऐसी ही एक यात्रा का जिक्र दरीबा क्षेत्र में इन दिनों खूब हो रहा है, एक पोस्टर उस क्षेत्र में भी वायरल हो रहा है। पोस्टर हालांकि 2023 के चुनावी दौर का है, मगर उसमें जो चेहरा है बलवंत सिंह राठौड़, कहा जा रहा है कि अभी भी एक अहम बड़े पद पर यहाँ दरीबा में वो बने हुए हैं। बलवंत सिंह राठौड़ भी कहीं ना कहीं राजनीतिक राहें अपनी तलाश से दिखाई दी। हालांकि उनका जो पोस्टर वायरल हो रहा है उसमें नीचे बलवंत सिंह राठौड़ फैन क्लब लिखा हुआ है। तो अब उनके समर्थकों ने ये इच्छा जताई है, उनकी इच्छा भी हालांकि अमूमन जब राजनीति के गलियारों में अपने लिए जगह तलाशी जाती है तो ये समर्थकों के माध्यम से ही सगुफे छोड़े जाते हैं। और उस जो फोटो है उसमें उनके नीचे उनका जो डेजिग्नेशन लिखा हुआ है वाइस प्रेसिडेंट हिंदुस्तान जिंक के लिए, दरीबा वेदांता के लिए, तो वो वाइस प्रेसिडेंट की उनकी यात्रा है विधानसभा के चुनाव के कार्यकाल की थी। ऊपर तमाम कांग्रेस के बड़े चेहरे, राष्ट्र से लेकर प्रदेश तक और प्रदेश से लेकर उनके भीलवाड़ा के क्षेत्र तक के चेहरे वहाँ उस ऊपर लोगों में लगाए गए हैं, ऊपर चेहरे वहाँ बनाए गए हैं कि इनकी अनुकंपा से कहीं मुझे अवसर मिल जाए। हालांकि अब ये बताया जा रहा है कि उस वक्त उनके पास जो वेदांता में पद था अब उससे भी थोड़ा ऊपर बढ़ गए हैं, पदोन्नति हो गई है, पद ऊपर की तरफ बढ़ा है। तो लोग कह रहे हैं कि फिर तो विधानसभा से उस वक्त विधानसभा में तैयारी कर रहे थे, अब लोकसभा के लिए लड़ना चाहिए। हालांकि ऐसी कोई हलचल दिखाई नहीं दे रही है इस बार। ऐसा लगता है कि उनके फैंस उस एक उम्मीद में नहीं जा रहे हैं कि इनको लोकसभा का चुनाव लड़वाना है। मगर ये जब चीज़ें देखते हैं तो फिर वापस उसी धारणा की तरफ ध्यान चला जाता है कि कहीं ना कहीं राजनीतिक गलियारों का मोह इतना मजबूत होता है कि फिर व्यक्ति चाहे बड़े से बड़े प्रशासनिक पद पर हो, वो अपना मोह नहीं छोड़ पाते, वो अपनी नौकरी छोड़कर इस चुनावी दंगल में कूद पड़ते हैं। तो चाहे फिर वेदांता जैसी बड़ी बड़ी कंपनियों में वाइस प्रेसिडेंट जैसे बड़े बड़े पदों पर बैठे हुए लोग हैं, कहीं ना कहीं उनकी लालसा भी रहती है कि किसी तरह से इन राजनीतिक गलियारों में अपने लिए स्थान तलाशा जाए। हालांकि अब वो पोस्टर थोड़ा वायरल हो रहा है तो लोग इस बात को लेकर भी चुटकी ले रहे हैं कि पहले कांग्रेस के कार्यकाल में भी बड़ी बेहतरीन पदों पर वो रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी की सरकार आ गई है, उस वक्त उन्होंने कांग्रेस से दावेदारी की थी, अब भाजपा के इस शासन में भी उनकी वहाँ पदोन्नति हुई है। तो ये भी एक कुशल राजनेता के लक्षण है कि जहाँ पर भी जिस भी प्रकार की परिस्थितियाँ होती है व्यक्ति अपने लिए स्थान बना ही लेता है। तो ये तमाम चीज़ें चलती है, चुटकियाँ लोग लेते हैं और राजनीति के लिए अगर किसी का मन है तो इन चुटकियों की भी अभ्यस्त होना चाहिए, चुटकियों की भी आदत डालनी चाहिए। कुल मिलाकर मुझे उस पोस्टर से या केसी वर्मा जी के उस राजनीतिक सफ़र से ये एपिसोड बनाने का मौका मिल गया। यहाँ से कुछ चीज़ें मैं राजनीतिक और प्रशासनिक गलियारों को, इन व्यावसायिक गलियारों को एक करते हुए पहुंचा रहा हूं। आपके पास भी ऐसे कुछ नाम हो अपने क्षेत्र के तो मुझे बताइए जिन्होंने कभी न कभी इस तरह से एक राजनीतिक लालसा के लिए अपने पदों से भी समझौता किया होगा। जुड़े रहे rajsamand express से। धन्यवाद।